स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में आज हम JPSC के लिए practice set number 4 paper 1 के लिए आज इसमें हम प्रैक्टिस सेट करवाएंगे पूरे 100 क्वेश्चन का। और इससे पहले कुछ और बात क्लियर कर दें दोस्तों, आप लोग बहुत पूछ रहे हैं कि सर, अ, कौन सा TEST SERIES चल रहा है, क्या बुक खरीदें, तो इसका मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग को पहले भी बता चुका हूँ। आप लोग मेरे वीडियो सेक्शन में जाइए और एक बार स्क्रॉल अप या डाउन करके आप लोग डाउन करके चेक कीजिए कि कौन सा वो, अ, वीडियो है। ऐसे मैं प्लेलिस्ट, बहुत सारे छात्र बोल रहे हैं कि सर प्लेलिस्ट बना के कर दीजिए, तो मैं बहुत जल्द पूरे JPSC के लिए एक अलग से ही प्लेलिस्ट बना लूँगा JPSC 2021 के नाम से। लेकिन आप लोग एक बार वीडियो सेक्शन में जाइए, कौन से बुक मैं कवर कर रहा हूँ वो लोग आप लोग देख लीजिए, ठीक है। और अगर आपके नज़दीकी मार्केट से मिल रहा है तो वो बुक भी आप लोग खरीद लीजिए। तो अगर झारखंड स्पेशल का आप लोग बात कर रहे हैं तो झारखंड स्पेशल के लिए या उड़ान पब्लिकेशन का ले लीजिए या फिर शिवांगन का ले लीजिए, ठीक है। तो ये कोई भी अगर बुक मिल रहा है आप लोग को नज़दीकी में तो वो ले लीजिए और डिटेल में पढ़िए, तभी वो TEST SERIES समझ में आएगा JPSC के लिए Paper 2, ठीक है। और जो, जो भी TEST SERIES चल रहा है इसका बस इरादा यह है कि आप लोग जो पहले पढ़े हुए हैं आप लोग का कितना नंबर आ रहा है वो इसमें मकसद होता है बताने का, ठीक है। TEST SERIES कोई तैयारी करने के लिए नहीं है, ये बस आप जो तैयारी कर लिए हैं अब, तो अब वो आप रखते हैं TEST SERIES में कि आप जो तैयारी किए हैं वो कितने स्तर का है, ठीक है। यही वजह है कि बहुत कम समय है, 2 मई को Exam होने वाला है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि Paper 1 के लिए और Paper 2 के लिए जो भी है, Paper 2 के लिए मैंने बहुत सारा वीडियो ऑलरेडी बना लिया हूँ, टॉपिक वाइज भी आप लोग चेक कर सकते हैं वीडियो में, उसका लाभ उठा सकते हैं। लेकिन Paper 2 के लिए आप लोग को खुद से एक बार बहुत अच्छे से मेहनत करना पड़ेगा, उसमें झारखंड स्पेशल बहुत है और उसको अच्छे से आप लोग को पढ़ना होगा पूरा, वो मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया हूँ कि कैसे उसको पढ़ाई कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए ये Paper 1 के लिए, अ, प्रैक्टिस सेट नंबर 4 हम लोग शुरू करते हैं। <clears throat> चलिए यहाँ पे देख लीजिए, पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि भीमबेटका प्रसिद्ध है, तो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शैल चित्रों के लिए, ठीक है। और यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। भीमबेटका से 642 गुफाएं प्राप्त होती हैं, जिनमें 400 में चित्रों का अंकन किया गया है। दूसरा क्वेश्चन आइए, भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित है? तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नागर शैली में ये निर्मित है। मंदिर निर्माण में 3 शैलियों का प्रयोग होता है, उत्तर भारत में नागर शैली, मध्य भारत में बेसर शैली और दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली। इसको ध्यान में रखिएगा। तीसरा क्वेश्चन आइए, निम्नलिखित में से जिस वेद की रचना गद्य एवं पद दोनों में की गई है उसका नाम है? तो ये बहुत लोगों को पता होगा, ऑप्शन सी यजुर्वेद, ठीक है। और वेद जो है वो संस्कृत भाषा पद में लिखे गए हैं, अपवाद स्वरूप यजुर्वेद गद्य एवं पद दोनों में है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर 4 में, क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है कि अशोक के समय के ज्यादातर अभिलेख किस भाषा में हैं? ज्यादातर अभिलेख पूछ रहा है, तो क्वेश्चन के हिसाब से ही आंसर होता है, ठीक है। तो चौथा का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए प्राकृत भाषा में, ठीक है। और अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले 1750 में टी फैंथलर ने खोजा और अभी इस अभिलेख को पढ़ने में सबसे पहली सफलता 1837 ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप को मिली थी। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, ये दो अश्वमेध यज्ञ निम्न में से किसने संपन्न किया था? तो पांचवा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पुष्यमित्र शुंग ने। दोस्तों अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। और स्टडी मटेरियल JPSC के लिए भी आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं, बहुत सारे बढ़िया बढ़िया स्टडी मटेरियल वहां पे पीडीएफ के फॉर्म में सेंड किया जाता है। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। और अगर मैनुअली कोई ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम में सर्च मेनू में जाइएगा और सर्च कीजिएगा TEST Series Academy, तो वहाँ से भी आ जाएगा मेरा और वहाँ से आप लोग वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए छठा नंबर में। अच्छा, पांचवा में हो गया दो अश्वमेध यज्ञ इनमें से किसने संपन्न किया था? तो पुष्यमित्र शुंग ने किया था, ठीक है। और इनके लिए कौन यज्ञ करवाए थे? तो पतंजलि ने अश्वमेध यज्ञ कराए थे इनके लिए, ठीक है। छठा नंबर क्वेश्चन है ये, प्राचीन भारत का पहला प्रसिद्ध ज्योतिष शास्त्र का ज्ञाता कौन था? तो छठा का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आर्यभट्ट। और इन्होंने आर्यभट्टीय ग्रंथ की रचना की जिसमें ज्योतिष शास्त्र के अनेक सिद्धांतों का प्रतिपादन किया गया। सातवां नंबर आइए, दिद्दा किस राज्य की प्रसिद्ध रानी थी? तो सातवां का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन कश्मीर राज, तो ये ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आइए आठवां नंबर में, आठवां नंबर दिल्ली का कौन सुल्तान मंगोल चंगेज खां का समकालीन था? तो आठवां का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इल्तुतमिश। और 1220-21 ईस्वी में चंगेज खां सिंध तक पहुंच गया। इसने इल्तुतमिश को संदेश दिया कि मंगबर्नी की मदद ना करे। यह संदेश लेकर चंगेज खां का दूत खां इल्तुतमिश के दरबार में आया था। नाइन नंबर में आइए, विजयनगर राजवंश की राजधानी हम्पी किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह बहुत लोग को पता होगा, ऑप्शन बी तुंगभद्रा नदी की किनारे। और विजयनगर, इसका विजयनगर राजवंश जो था इसकी स्थापना 1336 ईस्वी में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। क्वेश्चन नंबर दस आइए, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक में उपस्थित नहीं हो पाया था? तो ऑप्शन जो है उसके हिसाब से ऑप्शन बी हो जाएगा, सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक में उपस्थित नहीं हुए थे।
ठीक है। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक यानी कि अधिवेशन की अध्यक्षता कौन किए थे? तो उमेश चंद्र बनर्जी ने किया था। दोस्तों अगर आप लोग को लगता है कि इस TEST SERIES में कोई क्वेश्चन गलत है तो आप लोग हमें कमेंट करके क्वेश्चन नंबर का मेंशन करके आप लोग कमेंट कीजिए कि हाँ सर इस क्वेश्चन का आंसर गलत है, और सही आंसर भी हमें सजेस्ट कीजिए कि आपके अनुसार वो सही क्वेश्चन क्या होगा, तभी मैं उसके अच्छे से फिर देख के एक बार जो भी आप लोग सेट में ऑब्जेक्शन लगाए हैं वो मैं देख रहा हूँ, ठीक है, और टिक आउट कर लिया हूँ किताब में। उसका एक दिन क्या होंगे, बैठेंगे तो एक दिन लाइव उसमें आप लोग को सारा डिस्कशन मैं टाइम दे दूंगा। उसके बाद आप लोग भी अपना तैयार करके रखिएगा, जो जो आप लोग ऑब्जेक्शन लगाए हैं क्वेश्चन में उसका भी मैं डिस्कशन करवा दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए ग्यारह में। ग्यारह नंबर बोल रहा है 1916 का लखनऊ समझौता किसके मध्य किया गया था? तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कांग्रेस व मुस्लिम लीग के मध्य, ठीक है। और नेक्स्ट आइए बारह नंबर, कांग्रेस से निकलकर सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी का गठन किया? तो ये बहुत लोग को पता होगा, तो बारह का हो जाएगा ऑप्शन ए, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की, ठीक है, उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। नेक्स्ट आइए तेरह नंबर में, गांधी जी द्वारा डांडी यात्रा प्रारंभ की गई थी। तो यहाँ पे डेट वाइज आपको याद रखना होगा, तो तेरह का यहाँ पे हो जाएगा सी, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को, ठीक है, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को गांधी जी ने अपने उनासी समर्थकों यानी कि उन्यासी समर्थकों के साथ साबरमती स्थित अपने आश्रम से लगभग तीन सौ बाईस किलोमीटर दूर डांडी के लिए प्रस्थान किया था। नेक्स्ट है ये चौदह नंबर में, चौदह बोला गांधी इरविन समझौता हुआ था, तो ये कब हुआ था? तो चौदह का सही हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में। एक्चुअली में चार मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को गांधी इरविन समझौता हुआ। इसके बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया और गांधी इरविन समझौते को दिल्ली समझौते के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है ये पंद्रह में भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया? तो पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विनोबा भावे। और यह आंदोलन उन्नीस सौ इकतालीस में आरंभ किया गया था, जो कि स्वैच्छिक भूमि सुधार आंदोलन था। नेक्स्ट आइए सोलह नंबर में, सोलह नंबर बोला भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो सोलह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सतलज नदी पर, ठीक है। और यह भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है। इस परियोजना से हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली को लाभ प्राप्त होता है।
नेक्स्ट है ये सत्रह में जोग जलप्रपात किन दो राज्यों की सीमा पर स्थित है? तो सत्रह का इसका सही हो जाएगा ऑप्शन ए, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक राज्यों की सीमा पर स्थित है। और यह जलप्रपात कभी-कभी पूछ देता है किस नदी पर स्थित है, तो यह जलप्रपात शरावती नदी पर स्थित है और इस जलप्रपात की ऊंचाई 255 मीटर है। नेक्स्ट है अठारह में भारत में पहला पन बिजली शक्ति केंद्र कहाँ स्थापित हुआ? ठीक है, अठारह नंबर का पूछ रहा है कि भारत में पहला पन बिजली शक्ति केंद्र कहाँ स्थापित हुआ था, तो अठारह का सही हो जाएगा ऑप्शन बी, शिव समुद्रम में। ठीक है, और यह परियोजना 1902 में भारत के कर्नाटक राज्य में प्रारंभ की गई थी। तो शिव समुद्रम कहाँ है? तो कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट है ये उन्नीस नंबर में विश्व का सबसे ऊंचा जागृत ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? तो उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कोटोपैक्सी। ठीक है, ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। और ये जो है कोटोपैक्सी यह इक्वाडोर के, इक्वाडोर में स्थित है और इस ज्वालामुखी की ऊंचाई पाँच हजार आठ सौ संतानवे मीटर है। बीस नंबर क्वेश्चन है ये, निम्न में से कौन वलित या मोड़दार पर्वत का उदाहरण नहीं है? ठीक है, यहाँ पे ये भी आप लोग क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। तो बीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वासजेस। ठीक है, वासजेस पर्वत वलित या मोड़दार पर्वत का उदाहरण है। यह ऐसे पर्वत का निर्माण संपीड़नात्मक की शक्तियों द्वारा होता है, यानी संपीड़न के द्वारा होता है, कंप्रेशन के द्वारा होता है। इक्कीस नंबर आइए, इक्कीस नंबर बोल रहा है जब पृथ्वी सूर्य के सर्वाधिक निकट होती है तो इस स्थिति को क्या कहते हैं? तो इक्कीस का सही हो जाएगा ऑप्शन सी, उपसौर। और अपसौर जो हो जाएगा वो सबसे दूर जब होता है तो। तो देखिए जब सूर्य पृथ्वी, जब पृथ्वी सूर्य के सर्वाधिक निकट होती है तो इस स्थिति को उपसौर कहा जाता है और ऐसी स्थिति तीन जनवरी को होता है। ऐसी स्थिति में सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी चौदह दशमलव सात जीरो करोड़ किलोमीटर होती है। नेक्स्ट है ये बाईस नंबर में वायुमंडल के ओजोन स्तर के अपक्षय का कारण कौन सा रसायन है? तो देखिए ऑप्शन के हिसाब से यहाँ क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाएगा ऑप्शन बी बाईस का। ठीक है, जो कि यह जो गैस किससे उत्पन्न होता है तो एयर कंडीशनर, रेफ्रिजरेटर आदि से ये सब गैस क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलता है। तेईस नंबर आइए, भारत में कोयला उत्पादन करने वाला भौमिकीय समूह है, तो ये कौन सा है? तो तेईस का हो जाएगा ऑप्शन सी, गोंडवाना समूह। ठीक ना, अट्ठानवे प्रतिशत कोयला गोंडवाना क्रम की चट्टानों में मिलती है। नेक्स्ट आइए चौबीस नंबर में धौल धौलाधार तथा पीर पंजाल नाम पर्वत श्रेणियां अवस्थित हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंफ्यूजिंग भी है बहुत सारे लोगों के लिए। तो ये चौबीस का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लघु हिमालय में। ठीक है, इसे आप लोग याद रखिएगा, लघु हिमालय में। पच्चीस नंबर है ये सौर ऊर्जा की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। तो पच्चीस का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑक्सीजन चक्र में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ठीक है, नेक्स्ट आइए छब्बीस नंबर में, 26 नंबर जो बोल रहा है वो बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किन से विनिर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है। तो 26 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण, ठीक है, इससे निर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है। नेक्स्ट है ये 27 नंबर में, 27 बोल रहा है कि निम्नलिखित में से किनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो इसका 27 का जो सही आंसर हो जाएगा वो इसमें से आपका हो जाएगा ऑप्शन डी नंबर, ठीक है, 1 और 3, केवल 1 और 3। तो 27 का यहाँ पे डी हो जाएगा, केवल 1 और 3, यानी कि वित्त आयोग का अध्यक्ष और संघ राज्य का क्षेत्र का मुख्यमंत्री को जो होता है उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट है ये 28 नंबर में, 28 बोला निम्नलिखित में से कौन सा एक रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है। तो 28 का हो जाएगा ऑप्शन बी उत्प्रेषण, इसको सेक्रेटरी भी बोलते हैं। नेक्स्ट आइए, और रिट जारी करने का अधिकार केवल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को है, ठीक है। सत्र न्यायाधीश या सत्र न्यायालय या जिला न्यायालय को ये अधिकार, रिट जारी करने का अधिकार नहीं होता है। तो रिट भी आप लोग पढ़ लीजिएगा, 5 प्रकार का होता है, सारा डिटेल पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अधिकार परीक्षा, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण, ये सब आप लोग एक बार अच्छे से टॉपिक पढ़ लीजिएगा, कभी कभार इससे क्वेश्चन आता ही रहता है। 29 नंबर आइए, प्रो स्टेम स्पीकर का कर्तव्य होता है। तो यहाँ पे देखिए 29 का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होता है, सदस्यों को शपथ दिलाना। तो प्रोटेम की, जैसे मान लीजिए कि लोकसभा का चुनाव हुआ तुरंत, ठीक है, तो उसमें क्या होता है कि प्रोटेम स्पीकर का चुनाव कर लिया जाता है, उसके बाद वहां पे क्या होता है जो सदस्य है उनको शपथ दिला दिया जाता है। जब शपथ ले लेते हैं तो सारे मंत्री लोग मिल करके एक फिर परमानेंट स्पीकर को वहां पे चुनाव करते हैं और फिर वही वो स्पीकर बनता है। लेकिन जब चुनाव के तुरंत केवल सदस्यों को शपथ दिलाने के लिए जो स्पीकर चुनते हैं उनको प्रोटेम स्पीकर कहा जाता है। नेक्स्ट है ये 30 नंबर में, 30 नंबर जो है पंचायतों एवं नगर पालिकाओं के संबंध में भारतीय संविधान में किस वर्ष प्रावधान किया गया था। तो 30 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1993 में। और ये हुआ था 73वां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के अंतर्गत संविधान में 11वीं अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें पंचायती राज संबंध प्रावधानों को सम्मिलित किया गया। और इसी वर्ष संविधान में 74वां संशोधन के अंतर्गत संविधान में 12वीं अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें नगर पालिका, नगर निगम और नगर परिषदों से संबंधित प्रावधान किए गए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ये इकतीस नंबर में, प्रधानमंत्री को, तो यहाँ पे इकतीस का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन सी, राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो यहाँ पे बहुत सारा होता है, एक होता है राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है या फिर लोकसभा बहुमत पार्टी के द्वारा मनोनीत किया जाता है, तो ये सब सब गलत है। इकतीस का सी यहाँ पे एकदम हंड्रेड परसेंट सही है, राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है और ये संविधान में इसका वर्णन है, इस शब्द का यूज किया गया है कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट आइए बत्तीस नंबर में, बत्तीस बोला पंचायत समिति के सदस्य तो जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। ऑप्शन बी है पंचायत के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए, आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, इसका मैं आंसर बता देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे जो बत्तीस का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। तैंतीस नंबर में आइए, लूथर गुली के अनुसार संगठन के निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार, कौन सा आधार है? तो तैंतीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। संगठन के निम्नलिखित में से कौन सा आधार था? तो उद्देश्य और प्रक्रिया होना चाहिए, व्यक्ति होना चाहिए और स्थान होना चाहिए। चौंतीस नंबर में आइए, चौंतीस बोला आदेश की एकता का प्रतिपादक निम्नलिखित में से कौन है? तो चौंतीस का इसका सही आंसर हो जाएगा option A, Henri Fayol. Next आइए पैंतीस नंबर में, पी ओ ट्रिपल सी में ओ से क्या तात्पर्य है? तो देखिए ओ से यहाँ पे तात्पर्य है ऑर्गेनाइजिंग है, और P O triple C Henri Fayol के लिए पांच बुनियादी प्रशासनिक गतिविधियों की भविष्यवाणी, आयोजन, आदेश, समन्वय और नियंत्रण के लिए मूल परिचित है। नेक्स्ट आइए छत्तीस में, निम्नलिखित में से एक मिनट, हाँ छत्तीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन भारत निर्माण के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? तो कौन सम्मिलित नहीं है? तो छत्तीस का इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, ग्रामीण चिकित्सालय इसमें सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट आइए सैंतीस नंबर में, छिपी बेरोजगारी से तात्पर्य है। तो सैंतीस का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, किसी कार्य में जिसको कम व्यक्ति कर सकते हैं उसमें अधिक व्यक्ति का लगे रहना, यह है छिपी बेरोजगारी। नेक्स्ट आइए अड़तीस नंबर, अड़तीस यहाँ पूरा निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमिलित नहीं है? ठीक है ना, यहाँ पे अड़तीस का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये जो है ये सुमिलित नहीं है, जी आर वाई सही सुमिलित ये नहीं है। एक बार आप लोग देख लीजिएगा इसका जी आर वाई का क्या हो जाएगा, यहाँ पे प्रारंभ कब किया गया था। ठीक है, उनचालीस नंबर आइए, नियोजन गारंटी योजना नामक ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम सर्वप्रथम कहाँ आरंभ किया गया? तो उनचालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, महाराष्ट्र में। ठीक है, चालीस नंबर में आइए, इंदिरा आवास योजना की मुख्य विशेषता है, तो 40 का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुसूचित जाति के सदस्यों को सस्ते आवास उपलब्ध कराना। तो यहाँ पे देख लीजिए कौन सा जाति है, तो अनुसूचित जाति। ने, नेक्स्ट आइए 41 नंबर में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है, तो 41 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो 41 का ऑप्शन डी क्या होगा, तो उन गांवों में जो सड़क से भली भांति संबंध नहीं है, सामुदायिक जीवन का विकास करने हेतु वहां पे सड़क का प्रधानमंत्री के फंड से यहाँ पे सामुदायिक जीवन को विकास के लिए सड़क का निर्माण करना। 42 नंबर आइए, सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब लागू किया गया था, तो एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे 42 नंबर इसमें से, ठीक है। तो 42 का इसका हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन सी, दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को, ठीक है ना। और इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य सर्वांगीण ग्रामीण विकास करना एवं इस उद्देश्य को प्राप्त करने में सभी देशवासियों की सहकारिता के आधार पर सहयोग करना था। 43 आइए, निम्नलिखित में से कौन सी स्कीम ग्रामीण विकास के लिए नहीं है, तो 43 का इसमें हो जाएगा answer B, cry, C R Y. ये स्कीम है, ये ग्रामीण विकास के लिए उपयोगी नहीं है। 44 नंबर आइए, नीम राणा जो टिकाऊ आर्थिक विकास का मॉडल है अवस्थित है, तो नीम राणा ये कहाँ अवस्थित है, ये एक विकास मॉडल है, ठीक है। तो ये 44 का जो हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन सी राजस्थान में। नेक्स्ट आइए 45 नंबर में, 45 बोल रहा है समावेशी समृद्धि के लिए आवश्यक है, तो 45 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी जो है वो समावेशी समृद्धि के लिए उपयोगी है। नेक्स्ट आइए 46 नंबर में, 46 बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन मछली नहीं है, तो ये देखिए ये बहुत बार ये पूछा जाता है, इस तरह का क्वेश्चन बहुत बार आ भी चुका है, ठीक है। तो 46 का जो इसमें सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, स्टार फिश जो है वो मछली नहीं है, ठीक है। और ये जो स्टार फिश है वो इकाइनोड इकाइनोडर्मेटा संघ का अप अपृष्ठवंशीय प्राणी है जो केवल समुद्री जल में पाया जाता है। तो ये आप लोग स्टारफिश एक बार देख लीजिएगा, ये मतलब मछली का जो प्रकार है इस तरह का क्वेश्चन आपको बायो में मिलेगा, एक बार इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। सैंतालीस नंबर है ये प्रकाश वर्ष इकाई है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए दूरी का, ठीक है। लाइट ईयर जो होता है वो दूरी का इकाई है और एक प्रकाश वर्ष में 9.46 point four six into ten to the power fifteen metre होता है।
और प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को ही वन लाइट ईयर कहते हैं। नेक्स्ट है ये 48 में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन एवं उसका कमी वाला रोग सुमिलित नहीं है, ठीक है। तो 48 का इसका हो जाएगा ऑप्शन ए कैल्सीफेरॉल जो है वो सुमिलित नहीं है। कैल्सीफेरॉल विटामिन एवं उसकी कमी वाला रोग सही सुमिलित नहीं है। विटामिन डी का जो होता है रासायनिक नाम वो होता है कैल्सीफेरॉल, और इस विटामिन की कमी से सूखा रोग होता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे सही सुम, आ, मतलब सुमिलित नहीं है, इसलिए जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसके हिसाब से यही आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है ये उनचास नंबर में ध्वनि, एक मिनट, नेक्स्ट है ये उनचास में ध्वनि का वेग अधिकतम होता है। तो ध्वनि का वेग अधिकतम होता है तो ये किसमें हो जाएगा, तो उनचास का सी में हो जाएगा, धातु में, ठीक है। जो ऑप्शन दिया गया है उसके हिसाब से ये धातु में सबसे ज्यादा होता है। पचास नंबर ये सीटी स्कैन करने में प्रयोग लाई जाती है, तो कौन सी किरणें प्रयोग लाई जाती हैं यानी कि वेव, तो पचास का इसका जो हो जाएगा ऑप्शन डी एक्स किरणें, ठीक है। और सीटी स्कैन होता है या इसको कंप्यूटर असिस्टेड टोमोग्राफी भी कहा जाता है, जिसमें एक्सरे तकनीक का प्रयोग किया जाता है। इक्यावन नंबर आइए, निम्नलिखित में से कौन मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? तो इक्यावन का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन बी, रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण, ये गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है। बावन नंबर आइए, 52 बोला एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो 52 का इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सौर प्लेट या सौर सेलें, ठीक है। नेक्स्ट आइए 50 नंबर में कृषि लागत एवं मूल्य आयोग agriculture cost and price commission स्थित है, तो ये 53 का कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा नई दिल्ली में। नेक्स्ट आइए 54 में भारतीय बीज अधिनियम इंडियन सीड एक्ट लागू किया गया, तो 54 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2 अक्टूबर 1969 से, ठीक है। तो 54 का यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट आइए 55 में बोल रहा है कि आलू की सर्वाधिक उपज प्राप्त होती है जब फसल चक्र अपनाते हैं, तो 55 का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन सी, जब फसल चक्र में ढेंचा आलू और सूरजमुखी फसल जब चक्र अपनाते हैं तो आलू, तो ये यहाँ पे आलू का सर्वाधिक उपज प्राप्त होता है। और आलू का जो बॉटनिकल नेम है, वनस्पतिक नेम है, वो सोलेनम ट्यूबरोसम है, ठीक है। और यह एक शीतोष्ण जलवायु का फसल है। छप्पन नंबर में आइए, 56 बोल रहा है कि अधोलिखित तापक्रम श्रेणियों में गेहूं के बीज के जमाव हेतु कौन सी उपयुक्त है? तो 56 का सही हो जाएगा ऑप्शन बी, 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड।
नेक्स्ट आइए 57 में, कपास सीड कॉटन में बिनौला यानी कि कॉटन सीड है, तो कितने परसेंट कॉटन सीड है? तो 57 का सही हो जाएगा ऑप्शन ए 65 टू 70 परसेंट। 58 आइए, सी डी रोम एक है, तो सी डी रोम क्या है? तो देखिए रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी और सी डी का मतलब होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। तो ये एक क्या है? तो 58 का इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे एक तरह का ये मैग्नेटिक मेमोरी भी होता है, ठीक है। तो इसका 58 का जो इसमें हो जाएगा वो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, मैग्नेटिक मेमोरी। नेक्स्ट आइए 59 में, टेक्स्ट में आपकी पोजीशन दर्शाने वाले ब्लिंकिंग पॉइंटर को क्या कहते हैं? तो ये आप लोग सब लोग को पता होगा, तो इसका हो जाएगा फिफ्टी, अ, 59 का ऑप्शन बी कर्सर इसको कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आइए 60 नंबर में, 60 बोला प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर प्रयोग करते थे, तो इसका हो जाएगा option A vacuum, vacuum tube use करते थे प्रथम पीढ़ी के, फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में, ठीक है। नेक्स्ट आइए 61 नंबर में, ये झारखंड विशेष का, विशेष, विशेष अंक है, अ, 10 क्वेश्चन। 61 का बोला हिंदू कैलेंडर के अनुसार सरहुल कब मनाया जाता है? तो 61 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चैत में, ठीक है, चैत महीना में मनाया जाता है। और इस त्यौहार को मुंडा जनजाति सरहुल, उरांव जनजाति खद्दी और संथाल जनजाति बाहा कहते हैं। नेक्स्ट आइए 62 में विश्व विजेता बनने वाले झारखंड के प्रथम शतरंज खिलाड़ी का क्या नाम है? तो 62 का सही हो जाएगा option C Deep Sen Gupta. Next आइए 63 में G E L church Christ church 1855 ईस्वी में स्थापित किया गया, ये कहाँ पे स्थापित किया गया? तो 63 का हो जाएगा ऑप्शन डी, आप लोग देखते होंगे मेन रोड के पास है जी एल चर्च रांची में, सॉरी यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा रांची। 64 आइए अब, 64 बोला ऊंची भूमि को क्या कहा जाता है? तो यहाँ, हाँ, तो यहाँ पे आइए 64 में, तो 64 का सही हो जाएगा ऑप्शन डी टाड़, ठीक है। नेक्स्ट आइए 65 में एशिया का सबसे बड़ी कोल वाशरी कहाँ स्थित है? तो 65 का इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी करगाली में, ठीक है। तो 65 का इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा करगाली में। नेक्स्ट आइए 66 में काली मिट्टी सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? तो 66 का हो जाएगा ऑप्शन बी राजमहल के क्षेत्र में सर्वाधिक काली मिट्टी पाई जाती है। और इस काली मिट्टी को एक और अन्य नाम से जाना जाता है, वो है रेगुर मिट्टी भी काली मिट्टी को कहा जाता है।
ठीक है, नेक्स्ट आइए 67 में। 67 बोला तांबा के उत्पादन तथा भंडारण के दृष्टिकोण से भारत का अग्रणी राज्य कौन है? तो यहाँ पे 67 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी झारखंड, तांबा यानी कि कॉपर। नेक्स्ट आइए 68 में। 68 बोला कि शंख नदी का उद्गम कहाँ है? ठीक है, तो शंख नदी का उद्गम कहाँ पे है? तो 68 का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गुमला में। यह गुमला जिले में इसका उद्गम होता है और यह नदी नेतरहाट पठार के पश्चिमी भाग से उद्धृत होकर दक्षिण की ओर प्रवाहित होती है और इस नदी की सहायक नदियां में चिर्रा, लावा, कोक एवं केदार भी हैं। नेक्स्ट आइए 69 में। 69 बोला कि देश के पायराइट उत्पादन में झारखंड का कौन सा स्थान है? तो 69 का हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, और पहला स्थान। 70 आइए सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो इसमें 70 का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सिमडेगा। ठीक है, सिमडेगा झारखंड राज्य का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य सिमडेगा है, एक सौ उनसठ है, जबकि सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला धनबाद है, 1316 है वहां पे। 71 नंबर आइए, बोला गेम्बिट का संबंध किस खेल से है? ठीक है, तो 71 का हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन ए शतरंज से। 72 आइए पंडित रविशंकर संबंधित हैं, तो 72 का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन बी सितार वादक से। पंडित रविशंकर का जन्म 7 अप्रैल 1920 ईस्वी को बनारस उत्तर प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट आइए 73 में, 73 बोला विश्व परिवेश दिवस कब मनाया जाता है? तो 73 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी 5 अक्टूबर को। नेक्स्ट आइए 74 नंबर में, यहाँ पे देखिए 73 हो गया, 74 आइए, ठीक है, 74 नंबर बोल रहा है कि हाल ही के रिपोर्ट के अनुसार भारत में लगभग कितना प्रतिशत ग्रामीण आबादी है? तो 74 का इसमें हो जाएगा सही आंसर ऑप्शन डी 69%। 75 आइए, कारागम धार्मिक लोक नृत्य संबंधित है, तो कारागम धार्मिक लोक नृत्य है ये किस राज्य से संबंधित है? तो इसमें 75 का हो जाएगा ऑप्शन ए तमिलनाडु से। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए 76 नंबर में, भारत के कुल ऊर्जा आवश्यकता का पेट्रोलियम द्वारा कितना प्रतिशत योगदान है? तो 76 का हो जाएगा ऑप्शन डी 18%। 77 में आइए, हाल की रिपोर्ट के अनुसार सबसे कम बेरोजगारी प्रतिशत किस राज्य में है? तो 77 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट आइए 78 में, गरीबी रेखा के मापन के संबंध में सुरेश तेंदुलकर रिपोर्ट के बाद रंगराजन कमेटी का गठन किया गया था, जिसने रिपोर्ट कब सौंपा था? तो 78 का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2013 में। 79 नंबर में आइए, भोपाल गैस त्रासदी की घटना कब हुई थी? ठीक है, तो 79 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, 3 दिसंबर 1984 को। ठीक है, तो भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड नामक कंपनी के कारखाने में मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था, जिसमें लगभग 15,000 से अधिक लोगों की जान चली गई थी। तो ठीक है, कंपनी याद कर लीजिए, भोपाल में जो गैस त्रासदी हुई थी कब हुई थी? 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को। किस कंपनी में? तो यूनियन कार्बाइड नामक कंपनी में। और कौन सी गैस का रिसाव हुआ था? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड, यानी कि एम आई एस याद रखिएगा। नेक्स्ट आइए 80 नंबर में, शब्द चाइना मैन किस खेल से संबंधित है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, क्रिकेट से। ठीक है, नेक्स्ट आइए 81 नंबर में, पर अब विश्व बैंक के देशों के आर्थिक विभाजन के अनुसार उच्च आय की सीमा कितनी है? तो यहाँ पे जो 81 का सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, तेरह हजार सात सौ छियालीस डॉलर। नेक्स्ट आइए बिरासी में आइए, 82 नंबर में, इराक युद्ध पर आधारित रिपोर्ट कौन सी है? तो 82 का यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन ए, सिलकॉट रिपोर्ट। 83 आइए, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन की शुरुआत कब की गई? तो 83 का इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, सितंबर 2013 से, यानी कि अगर डेट एग्जैक्ट पूछेगा तो 3 सितंबर 2013 ईस्वी याद रखिएगा। 84 नंबर आइए, वसुंधरा जल विवाद का संबंध निम्न में से किन भारतीय राज्यों से है? तो इसका 84 का हो जाएगा ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के बीच ये विवाद है। नेक्स्ट आइए 85 नंबर में, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अध्यक्ष, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अध्यक्ष कौन है? तो यहाँ पे आप जो 85 का है वो एक बार इसमें देख लीजिएगा, 85 का बी है, अभी चेंज हो गया होगा कि नहीं, करेंट डाटा एक बार आप एक बार चेक कर लीजिएगा, मुझे भी याद नहीं है, मैं भी भूल गया हूँ। ठीक है, 86 नंबर आइए, 86 नंबर है, देखिए यहाँ पे जो है कोई कोई 2019 का भी दे दिया गया है, ठीक है, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिए, इसका जो है आप लोग 2019 वाला याद ज़्यादा मत रखिएगा, 2020 से लेटेस्ट का जो भी है वो आप लोग ज़्यादा करंट अफेयर्स पे फोकस कीजिएगा। ठीक है, फिर भी मैं ये बता दे रहा हूँ कुछ कुछ जो है वो देख लीजिएगा आप लोग, इसको मैं जल्दी जल्दी इसका आंसर बता देता हूँ। ठीक है, एक, एक छियासी का पूछा, 21 दिसंबर 2019 को क्यूबा में 40 वर्ष बाद देश के नए प्रधानमंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? तो यहाँ पे 86 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी।
मैनुअल मोरेरो क्रूज, ठीक है। 87 आइए, बोल रहा है किस देश ने हाल ही में गांधी नागरिकता शिक्षा पुरस्कार आरंभ करने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पे 87 का इसका भी हो जाएगा ऑप्शन बी पुर्तगाल। 88 आइए, 31 दिसंबर 2019 को किसने भारत के 28वें थल सेना प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला? तो 88 का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी मनोज मुकुंद नरवणे। 89 में आइए, हाल ही में किसे वर्ष 2019 के इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार हेतु चुना गया था? तो 89 का इसका सही आंसर हो जाएगा option D David Attenborough. Next आइए 19 नंबर में, 90 नंबर बोला हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में सांप की एक नई प्रजाति खोजी गई है जिसका नाम रखा गया है। तो 90 का यहाँ पे हो जाएगा इसका ऑप्शन बी हो जाएगा ट्रैकिसियम आपटे। नेक्स्ट आइए इक्यानवे नंबर में, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार कौन सा देश वर्ष 2020 में होने वाले नौसैनिक अभ्यास मिलन की मेजबानी करेगा? तो इक्यानवे का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत। नेक्स्ट आइए 92 में, 92 पूरा इनमें से किस महिला खिलाड़ी ने world athlete of the year 2019 खिताब जीता है? तो 92 का इसका हो जाएगा option B Dalilah Muhammad. Next आइए 93 में किस राज्य की सरकार ने हाल ही में शिशु सुरक्षा नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो 93 का इसका हो जाएगा ऑप्शन डी असम में, असम ने। नेक्स्ट आइए चौरानवे नंबर बोला नासा द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए पहले इलेक्ट्रिक विमान का क्या नाम है? तो 94 का सही हो जाएगा option B X fifty seven Maxwell. 95 आइए कर्नाटक के किस तेज गेंदबाज ने टी ट्वेंटी मैच में एक ओवर में पांच विकेट लेने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? तो 95 का इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अभिमन्यु। 96 आइए पुस्तक the tech whisperer, the tech whisperer के लेखक कौन है? तो 96 का इसका सही आंसर हो जाएगा option D Jaspreet Bindra. Next आइए 97 में, 97 हो रहा एक पाँच दो हज़ार बीस को निम्नलिखित में से किसने मलेशिया के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की? तो 97 का सही हो जाएगा option D Muhyiddin Yassin. Next है 98 में केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस को देखते हुए विटामिन बी वन, बी ट्वेल्व और पैरासीटामोल सहित कितने तरह की दवा सामग्री के एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया है? तो 98 का हो जाएगा ऑप्शन ए 26। नेक्स्ट आइए 99 में बोला किस राज्य में पहली बार हॉर्नबिल महोत्सव का आयोजन किया गया? तो 99 का हो जाएगा ऑप्शन बी त्रिपुरा में। पहली बार वहां बोला किस राज्य में पहली बार हॉर्नबिल महोत्सव को, तो त्रिपुरा में पहली बार इसका आयोजन किया गया था। सो आइए भारत द्वारा भारत द्वारा 2022 में किस शहर में राष्ट्रमंडल निशानेबाजी और तीरंदाजी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा? तो 100 का इसका हो जाएगा ऑप्शन ए चंडीगढ़ में। तो दोस्तों इस तरह से करके बीपीएससी के लिए पीटी का जो 2021 का 2 मई को एग्जाम होने वाला है, यहाँ पे प्रैक्टिस सेट नंबर मैंने 4 कंप्लीट करवा दिया है Paper 1 के लिए, और बहुत सारे और भी प्रैक्टिस सेट मैंने करवाए हैं Paper 1 Paper 2 के लिए, और झारखंड स्पेशल भी कुछ टॉपिक मैंने कवर किया है, आ, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल के वीडियो सेक्शन में जा करके, आप लोग के लिए बहुत लाभकारी होगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया करके आप हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। धन्यवाद।